हैं? वॉइस आ रही है? थोड़ा सा कमेंट लिख करके बताइए आप लोग, अब वॉइस कैसी है? अब वॉइस क्लियर आ रही है तो आगे हम कंटिन्यू करें। थोड़ा बता दें आप लोग, वॉइस क्लियर है? वॉइस क्लियर है? ओके। एक्चुअल में <clears throat> आप समझ सकते हैं, मैं लखनऊ से पहली बार लाइव हो रहा हूँ और टेक्निकल नॉलेज मुझे तो नहीं है, और यहाँ की टेक्निकल टीम थोड़ा चेंज हो गई। तो टेक्निकल टीम जब चेंज होती है तो उसमें इश्यूज आ जाता है, क्योंकि कहते हैं ना कि जिसका हाथ सेट हो जाता है एक बार वो सेट रहता है, तो इस कारण से ये दिक्कतें आ गई। इसलिए मैं चाहूँगा कि वो जो वीडियो है उसको डिलीट कर दी जाए एडमिन बंधुओं के द्वारा, और इस क्लास को अब यहीं से हम लोग कंटिन्यू करते हैं। थोड़ा सा विलंब ज़रूर हुआ है, लेकिन फिर भी अभी समय है अपने पास, पर्याप्त समय है, उसको हम लोग करेंगे। ठीक है। तो CLIMATOLOGY हम लोगों ने स्टार्ट किया था जब इलाहाबाद में थे, अब यहाँ पर हम लोग आ गए हैं। मैं तो यहाँ आया हूँ, आप लोग जहाँ हैं वहीं पर हैं। CLIMATOLOGY में क्या-क्या पढ़ा गया था कुछ बताया हमें, मेरे ख्याल से थोड़ा सा स्टार्ट हुआ था, लेकिन हम आज पुनः उसको रिवाइज करेंगे, एकदम इस बेसिक से स्टार्ट करेंगे। और आप लोग अगर चाहें तो फिर से आप एक बार शेयर कर सकते हैं, कोई बहुत बुरी बात नहीं है, चीज़ें हो जाती हैं। चलिए, CLIMATOLOGY, जलवायु विज्ञान। तो जलवायु विज्ञान क्या होता है, इस पर हम लोगों ने बातचीत किया था। हमने कहा था कि ये एक अक्षांशों का समूह होता है जहाँ पर विभिन्न मौसमी जो तत्व हैं या विभिन्न जो जलवायु तत्व हैं उसमें समानता पाई जाती है। और इसमें हमने तीन शब्दों की बात की थी।
सबसे पहला जो शब्द था हमारा वो था वायुमंडल, एटमॉस्फेयर, ठीक है। और दूसरा था मौसम यानी कि वेदर, और एक था जलवायु, क्लाइमेट, क्लाइमेट। तीन शब्दों को हम लोगों ने सीखने का प्रयास किया था और तीनों को हमने डिफाइन किया था, जिसमें से अब एकदम से रेडी हो जाइए, अपना नोटबुक निकालिए और हम जो बोल रहे हैं उसको ध्यान से आप सुनिए। जो वायुमंडल है, इस वायुमंडल के बारे में हमने कहा था कि वायुमंडल गैसों का समांगी मिश्रण है, यानी विभिन्न प्रकार की गैसें होती हैं, गैसों से मिलकर के वायु बनती है और वायु से बनता है वायुमंडल। तो हमने कहा कि वायुमंडल क्या है, तो गैसों के समांगी मिश्रण से निर्मित ऐसी परत जो गुरुत्वाकर्षण बल के प्रभाव में पृथ्वी के चारों ओर आबद्ध है, उसे हम वायुमंडल कहते हैं। और वायुमंडल के साथ हमने दो शब्दों को बताया था कि आपको ध्यान रखना है, एक तो है टेम्परेचर यानी तापमान और एक है ह्यूमिडिटी यानी आर्द्रता। ह्यूमिडिटी और तापमान का संबंध वायुमंडल से है। अर्थात अगर मैं आपसे कहूं कि आज का, आज वायुमंडल का तापमान इतना है, इसका मत, आज तापमान इतना, इसका मतलब वायुमंडल गर्म हो रहा है। अगर वर्षा हो रही है तो वायुमंडल में ह्यूमिडिटी बढ़ रही है। तो तापमान और ह्यूमिडिटी का संबंध वायुमंडल से है। फिर वेदर में हमने क्या कहा कि मौसम जो होता है वो हमने कहा कि एक विशिष्ट क्षेत्र में या किसी विशिष्ट क्षेत्र में निश्चित समयावधि के लिए वायुमंडल में होने वाले परिवर्तन का संबंध मौसम से होता है। मतलब इसका क्या है, इसका मतलब यह है कि अगर हम कहें कि आज मौसम गर्म है, इसका मतलब हमारा वायुमंडल गर्म है। अगर मैं कहूँ कि आज वर्षा वाला मौसम है तो आप क्या कहेंगे, हमारा वायुमंडल आज आर्द्र है। यानी मौसम क्या है, वायुमंडल में परिवर्तन है। कहाँ पर, एक विशिष्ट क्षेत्र में निश्चित समयावधि के लिए होगा। अभी हम अंतर भी दोनों में करेंगे। वहीं पर हमने कहा कि जलवायु क्या है, तो जलवायु मौसम का दीर्घकालिक इफेक्ट है, लॉन्ग टर्म जो इफेक्ट होता है उसी को हम जलवायु कहते हैं। जैसे अगर आप हम आपसे कहें कि जो मौसम है, मौसम के कौन कौन से तत्व हैं, जैसे तापमान है, वर्षा है, आर्द्रता है, इन सभी घटकों को लेकर के हम 30-32 साल का एक मान निकालेंगे। यानी मौसम के 30-32 साल का जो एक औसत मान होता है उसी को हम क्या कहते हैं, जलवायु कहते हैं। यानी मौसम का दीर्घकालिक प्रभाव जो है वही जलवायु कहलाता है। तो इतना मोटे मोटे तौर पर हमने तीन शब्दों की बात की थी। फिर हमने वायुमंडल को स्टार्ट किया था और वायुमंडल में हमने कहा था कि वायुमंडल में हम लोग वायुमंडल में हम लोग जो एटमॉस्फेयर है, इस एटमॉस्फेयर की परिभाषा जो कि हमने आपको नोट भी कराया था, डेफिनेशन, फिर इसकी उत्पत्ति, ओरिजिन, और फिर इस पे हम लोग को जानना होगा क्या संगठन यानी कंपोजिशन, इस पे बात करनी होगी। और इसके बाद बात करना होगा इसकी संरचना, स्ट्रक्चर। इतनी चीज़ों को पढ़ना है जिसमें आपने वायुमंडल की परिभाषा को सीखा। इसमें हमने कहा था कि गैसों का समांगी मिश्रण है जो गुरुत्वाकर्षण बल के प्रभाव में पृथ्वी के चारों ओर आबद्ध है। ठीक है, तापमान और आर्द्रता का संबंध इसके साथ है। ओके, अब आप देखिए इसकी उत्पत्ति के बारे में जो हमने बातें की थी उसमें दो तरह के सिद्धांत हमने दिया था। एक सिद्धांत इसका था गैलेक्टिकल मोशन, गैलेक्टिकल मोशन, और एक था वॉल्केनिज्म थियरी जो कि चैम्बरलिन की थी। इन दोनों सिद्धांतों में हमने क्या बताया, गैलेक्टिकल मोशन में हमने कहा था कि पृथ्वी का जो निर्माण हुआ वो माना जाता है कि सन से ही निकले एक फिलामेंट से हुआ, यानी सन से जो फिलामेंट टूट करके निकला तो सन में जो वायुमंडल था उस वायुमंडल से कुछ गैसें पृथ्वी पर आ गई।
लेकिन बाद में जब रिसर्च हुआ तो इस पर कहा गया कि मात्र वन परसेंट यानी एक परसेंट जो गैसें आई हैं पृथ्वी पर, उसका संबंध गैलेक्टिकल मोशन से है, यानी मात्र एक प्रतिशत का। लेकिन 99 परसेंट जो गैसें आई वो वॉल्केनिज्म के द्वारा पृथ्वी पर आई। और जैसा कि आप जानते हैं, पृथ्वी की उत्पत्ति जो हुई थी वो 4.5 बिलियन वर्ष पहले हुई थी। और इसके बारे में आप जानते हैं, हमने बताया था कि इस पहले पृथ्वी क्या थी, पहले पृथ्वी गैसियस अवस्था में थी, गैसियस अवस्था में थी और 6000 डिग्री सेल्सियस इसका टेम्परेचर हुआ करता था। पृथ्वी क्या हुई, हमने कहा गैसियस अवस्था से प्लाज्मा अवस्था में पहुंची और प्लाज्मा अवस्था से फिर ये क्या हुआ, लिक्विड, और लिक्विड के बाद ठोस, यानी कि धीरे धीरे पृथ्वी गैस से ठोस की ओर गई और ऊपर की पूरी पपड़ी बन गई, यानी क्रस्ट का निर्माण हो गया। जब क्रस्ट का निर्माण हो गया तो पृथ्वी के आंतरिक भाग में जो कोर है और मेंटल है, वहां से हमने कहा दो प्रोसेस हो रहे हैं। अगर हम मेंटल की बात करें तो वहां रेडियो एक्टिविज्म हो रहा है। क्यों? क्योंकि वहां रेडियो धर्मी रेडियो एक्टिव पदार्थ होते हैं और रेडियो एक्टिव पदार्थों का विखंडन होता है। विखंडन होने से ऊर्जा निष्कासित होती है। वहीं पर अगर आप कोर में देखें तो इंटरमॉलिक्यूलर एनर्जी, अंतर आणविक ऊर्जा का निष्कासन हो रहा है, यानी जो संलयन और विखंडन की क्रिया हो रही है उसके द्वारा भी ऊर्जा निकलती है। अब क्या होगा कि ये ऊर्जा जो रेडियो एक्टिविज्म और इंटरमॉलिक्यूलर एनर्जी से निकलती है वह ऊर्जा बाहर की ओर निकलना चाहेगी, लेकिन पृथ्वी ऊपर से कैप्ड है, यानी पैक हो गई है, क्रस्ट का निर्माण हो गया है। जब क्रस्ट का निर्माण हो गया है तो क्या होगा कि पृथ्वी में बैलूनी इफेक्ट होगा, पृथ्वी फूलना शुरू करेगी और फूलने के बाद जगह जगह पर उसमें क्या होंगे, क्रैक्स डेवलप हो जाएंगे, बहुत सारे ज्वालामुखियों का निर्माण हो जाएगा, वोल्केनो बन जाएंगे और पृथ्वी पर लाखों करोड़ों की संख्या में ज्वालामुखी क्रियाएं होना शुरू हुई, बहुत सारे दरारें पड़ गई, मैग्मा आकर के जम करके सील्ड बना दिया, कहीं पर शंकु बने हुए हैं। तो कहने का मतलब जब ज्वालामुखी क्रिया हो रही थी, इस एज को क्या कहा गया, the great tecto volcano age. और उस समय जब वोल्केनिज्म की क्रिया हो रही थी तो सबसे पहले क्या आया, सबसे पहले हल्की गैसें आएंगी, यानी हीलियम आएगा, हाइड्रोजन आएगा, ये सब गैसों का निर्माण हुआ, ज्वालामुखी क्रिया से निष्कासन हुआ इनका। इसके बाद क्या हुआ, दूसरा वायुमंडल नाइट्रोजन का बना, नाइट्रोजन के बाद उसी में कार्बन डाइऑक्साइड और विभिन्न प्रकार की गैसों का निर्माण हुआ। तो ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा विभिन्न गैसों का निष्कासन हुआ।
और जैसे आप ऑक्सीजन को देखिए तो ऑक्सीजन का निर्माण कैसे हुआ? प्रकाश संश्लेषण से हुआ, क्योंकि जब जब ज्वालामुखी क्रिया हुई तो उसमें से जलवाष्प भी निकली और जलवाष्प कंडेंसेशन हो गया, संघनन हो गया, तो वर्षा हुई और पृथ्वी पर लाखों करोड़ों साल वर्षा होती रही, जिसको कहा गया the great deluge, the great deluge कहा गया और पूरा जलमग्न हो गया। यहाँ पर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होना शुरू हुई क्योंकि वृक्षों का, वृक्षों की उत्पत्ति हो गई, पेड़ पौधे आ गए, तो प्रकाश संश्लेषण हुआ और ऑक्सीजन गैस भी आ गया और लगातार ऑक्सीजन गैस में क्या हो रही है, वृद्धि होती जा रही है। ठीक है, तो प्रोसेस ऑफ डीगैसिंग के द्वारा आप देखेंगे गैसों का निर्माण हुआ। तो उत्पत्ति की बातें आप लोग समझ गए होंगे। अब अगर हम संगठन की बात करेंगे तो यहीं से हमारा आज की क्लास जो होगी वो संगठन से ही पढ़ना है हमें। तो चलिए एक चार्ट बनाते हैं, संगठन, कंपोजिशन। अब कंपोजिशन में कैसे कैसे करना है ध्यान रखिए, जो हमारा वायुमंडल है केवल गैसों से नहीं बना हुआ है। हम कह देते हैं कि गैसों का समांगी मिश्रण है, लेकिन केवल गैसों से नहीं बना है, इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे देखिए, एक तो है इसमें गैस, और क्या है इसमें सॉलिड यानी ठोस भी है इसमें, वायुमंडल में हमारे ठोस कण भी हैं, और लिक्विड भी है यानी कि तरल। यानी वायुमंडल हमारा जो बना है वो गैसों से, ठोस से और तरल से, तीनों तत्वों से मिल करके बना है, यानी तीनों पदार्थों से मिल करके बना है। तो वायुमंडल में सिर्फ गैसें नहीं हैं, इसमें ठोस कण भी हैं, इसमें तरल कण भी हैं, या आप कह सकते हैं लिक्विड फॉर्म में भी कुछ चीज़ें पाई जाती हैं। तो आप जैसे हम बना रहे हैं इसको बनाते हुए चलना है आपको, ठीक है, बनाते हुए चलना है। इसमें देखिए अभी चीज़ें सही से सेट नहीं हो पा रही हैं, जब सेट हो जाएगा एक बार तो फिर हो जाएगा। देखिए गैसों में क्या है, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, सब ऐसे नोट करना है आपको, आर्गन है, ठीक है, आर्गन है, CO2 है, फिर कुछ और इनर्ट गैसें हैं जैसे जीनॉन, क्रिप्टॉन और नियॉन, नियॉन। ये इनर्ट गैसें होती हैं, गंधहीन गैसें जिनको कहते हैं। उसी में कुछ आप देखेंगे ग्रीन हाउस गैसें हैं, ग्रीन हाउस गैसेस। और ग्रीन हाउस गैसों में देखिए कौन कौन सी गैसेस। ग्रीन हाउस गैसों में आप देखेंगे बेंजीन, बेंजीन, बेंजीन है, मीथेन है, इथेन है, सल्फ्यूरिक गैसेस, सल्फ्यूरिक गैसेस, और क्या है, ओ थ्री यानी ओजोन। ये भी क्या है, एक ग्रीन हाउस गैस है। हालांकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस को भी इसमें आप रख सकते हैं, वो भी ग्रीन हाउस गैस है। अब सॉलिड में अगर हम देखें तो सॉलिड में क्या क्या चीज़ें हैं, इसमें एरोसॉल, ठीक है, और क्या है, डस्ट पार्टिकल, धूल कण जिसको कहते हैं डस्ट पार्टिकल, धूल कण, और क्या है, पॉलेंस, पॉलेंस इसको कहते हैं हिंदी में पराग कण, पराग कण, ये भी ठोस रूप होता है, पराग कण, पराग कण। एल्गी, एल्गी यानी शैवाल कण, शैवाल कण। वहीं लिक्विड में आप देखेंगे तो hygroscopic water, hygroscopic water, hygroscopic water, हिमकण, आइस क्रिस्टल, आइस क्रिस्टल, हिमकण, आइस पेलेट्स, आइस पेलेट्स। इसको उतारो, इसको उतारो तो फिर आगे बढ़े।
बालकृष्ण लिख रहे हैं सर नई जगह है, थोड़ा समय लेके आप क्लास ले लेते। हाँ नहीं क्या करें, बैठे नहीं तब से लगे हुए ही हैं बालकृष्ण, और ज़रूरी है थोड़ा सा कोर्स आपका आगे बढ़ना ज़रूरी है ना। इसको नोट कर लीजिए आप लोग। हो गया, डन, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। बता रहे हैं अभी ऋतिक श्रीवास्तव पूछ रहे हैं हाइग्रोस्कोपिक क्या होता है, बता रहे हैं। ये लिस्ट बन गई, ये लिस्ट बना लीजिएगा और इसको ऐसे याद रखिएगा, कभी लिखने को आएगा तो ये काम भी आएगा। अब चलो गैसों में जो महत्वपूर्ण गैसें हैं उन सबको हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे नाइट्रोजन के बारे में। सबसे पहले किसके बारे में पढ़ेंगे? नाइट्रोजन। नाइट्रोजन। अब इस नाइट्रोजन के बारे में जानिए कि इसका क्या-क्या रोल है, ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहला शब्द आप इसमें पॉइंट आउट लिखिए, चाहे जैसे आपको पैराग्राफ वाइज लिखना है जैसे भी लिखना है। पहली बात तो यह एक फिलर गैस है, फिलर गैस है। अब फिलर गैस क्या है अभी आगे समझाते हैं, घबराइएगा मत। एक फिलर गैस है और क्या है दूसरी चीज कि ये वायुमंडल में, वायुमंडल में अक्रिय है, एक्टिव नहीं है। वायुमंडल में ये एक्टिव नहीं होती है, वायुमंडल में अक्रिय गैस है। अगला पॉइंट, सब पॉइंट वाइज लिखेंगे तो याद रहेगा। यह प्रज्वलन का निगमन करता है, यानी कि जो आग होती है उसको रेगुलेट करता है ये, ठीक है। तो प्रज्वलन का नियमन करता है, रेगुलेट करता है, ठीक है। जो आग जलती है उस आग जलने में ये सहायता प्रदान करता है, रेगुलेट करता है उसको, प्रज्वलन को। अगर हम वायुमंडल में इसकी मात्रा देखें तो 78% है, 78% इसकी मात्रा है। दूसरा चीज क्या है, क्षोभ मंडल से आप देखेंगे, क्षोभ मंडल में अगर बात करें हम तो ये कहता है कि विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर अगर आप देखेंगे तो क्या होता है कि इसकी मात्रा बढ़ती जाती है। यानी कि हम अगर बात करें कि ध्रुवों से ध्रुवों की ओर मात्रा बढ़ती है, ध्रुवों की ओर मात्रा बढ़ती है, तो इसका मतलब क्या है कि नाइट्रोजन गैस सबसे अधिक कहाँ पर है, तो सबसे अधिक इक्वेटर पर है, और सबसे कम कहाँ है, तो पोल पर है। अब इसको समझते हैं ध्यान से। देखिए, मान लिया ये हमने कहा नॉर्थ पोल है और ये हमने कहा साउथ पोल है और ये इक्वेटर है, ये विषुवत रेखा है। अगर हम कहें कि विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाएं, विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाएं, तो सर्वाधिक नाइट्रोजन कहाँ होता है? विषुवत रेखा पर सर्वाधिक। और सबसे कम कहाँ होता है? ध्रुवों पर सबसे कम, यानी न्यूनतम मात्रा कहाँ होती है? ध्रुवों पर होती है। या आप इधर भी कर सकते हैं, सबसे कम। अब ऐसा क्यों है, इसके पीछे कारण है। इसके पीछे कारण यह है, हमने जो पहला शब्द लिखा है कि नाइट्रोजन एक फिलर गैस है, भरने वाली जगह को घेरने वाली गैस है। तो हमने कहा ये ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे कारण है वाटर वेपर, जलवाष्प। जलवाष्प जो होती है सबसे अधिक होती है कहाँ? विषुवत रेखा पर। अगर हम इसको जलवाष्प ले लें, वाटर वेपर जलवाष्प है, और ये क्या है? नाइट्रोजन की बात कर रहा है, ठीक है। तो अगर हम जलवाष्प की बात करें विषुवत रेखीय क्षेत्र में, अगर विषुवत रेखीय क्षेत्र में बात करें तो ये करीब होता है फोर परसेंट, कितना होता है? फोर परसेंट होता है। मध्य अक्षांशीय क्षेत्र में ये दो से तीन परसेंट होता है, दो से तीन परसेंट मध्य अक्षांश पे। और अगर ध्रुवों पर जाएं तो ये क्या होता है? पॉइंट फोर परसेंट होता है, पॉइंट फोर परसेंट। अब क्या समझा आपने, इसमें क्या समझा कि जैसे जैसे विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जा रहे हैं वैसे वैसे जलवाष्प की मात्रा भी घट रही है, वाटर वेपर घटता जा रहा है। यानी वाटर वेपर सबसे अधिक कहाँ पर है? तो आप कहेंगे विषुवत रेखा पर है, इक्वेटर पर है। क्यों है? क्योंकि वहां टेम्परेचर हाई होता है, आगे बताएंगे अभी। जबकि ध्रुवों पर अगर जाएंगे तो टेम्परेचर न्यूनतम हो जाने के कारण वाटर वेपर भी वायुमंडल में घट जाएगा। तो जो वायुमंडल घटेगा, सॉरी ये तो गड़बड़ लिख दिया हमने यहाँ पर, तो ये गड़बड़ कर दिया हमने, नाइट्रोजन को तो उल्टा कर दिया हमने, ठीक है चलो। तो जब वाटर वेपर यहाँ पर फोर परसेंट है, मध्य अक्षांशीय क्षेत्र में दो से तीन प्रतिशत है, और ध्रुवों क्षेत्र, ध्रुवीय क्षेत्र में क्या है, वाटर वेपर पॉइंट फोर परसेंट है। तो जाहिर सी बात है कि अगर हम कहें जलवाष्प घट रहा है तो कोई ना कोई गैस तो उसकी जगह को लेगा, तो वो जगह की जो प्रतिपूर्ति होगी या क्षतिपूर्ति होगी, जो इसकी मात्रा घट रही जलवाष्प की, उसकी प्रतिपूर्ति होगी नाइट्रोजन गैस के द्वारा। अर्थात हम कहेंगे यहां पर नाइट्रोजन जो होगा वो सबसे कम होगा, सबसे कम होगा, और यहां पर सर्वाधिक हो जाएगा। ये किसकी बात हो रही है? नाइट्रोजन की बात हो रही है। तो नाइट्रोजन इधर की ओर जाने पर क्या होता है? बढ़ता है, और जलवाष्प इधर की ओर जाने पर क्या होता है? घटता है। क्या समझे? हमने कहा कि नाइट्रोजन एक फिलर गैस है, और चूंकि हमने कहा था कि जब समांगी मिश्रण तभी होगा जब हमारा वायुमंडल वाटर वेपर के विहीन हो, यानी वाटर वेपर को अगर निकाल दें वायुमंडल में से तब तो सारी गैसें बराबर होंगी, लेकिन अगर इसमें जलवाष्प डाल देंगे तो सभी गैसों का बराबर अनुपात नहीं होगा, अलग अलग अनुपात हो जाएगा। जैसे आप देखो, हमने कहा कि जब वाटर वेपर इसमें आया, विषुवत रेखीय क्षेत्र में हाई टेम्परेचर होने के कारण फोर परसेंट के आसपास वाटर वेपर है, तो जब वाटर वेपर अधिक है तो नाइट्रोजन कम दिखाई देगा, लेकिन जैसे जैसे वाटर वेपर घटता जाएगा तो नाइट्रोजन गैस की मात्रा क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा कि नाइट्रोजन गैस, ये कहाँ की बात हो रही है, ये बात केवल हो रही है कहाँ की, ट्रोपोस्फेयर की हो रही है, ध्यान रखिएगा ये ट्रोपोस्फेयर की बात हो रही है, क्षोभ मंडल की बात हो रही है। तो क्षोभ मंडल में नाइट्रोजन गैस विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर बढ़ती है, क्यों? क्योंकि जलवाष्प की मात्रा घटती है, और जलवाष्प जो घटेगा उसी को फिल कर देगा कौन, नाइट्रोजन।
हाँ सही कर दिया उसको अनु जी। ठीक है, तो ये हुआ नाइट्रोजन। ये बात आपको समझ में आई या नहीं समझ में आई, ये लिख करके जल्दी बताओ हमें, जल्दी से लिख करके बताओ। डिजर्ट में भी जलवाष्प होता है, ऐसा थोड़ी जलवाष्प नहीं होता है। अब उतना नहीं होता है कि वर्षा हो जाए। ये बात समझ में आई कि नहीं समझ में आई? नाइट्रोजन गैस समझ में आया? इससे डिटेल में और इतना क्लियर कोई बताया बताएगा नहीं, ध्यान रखिएगा। रिपीट कर दीजिए एक बार, ठीक है, रिपीट कर दे रहे हैं। हमने क्या कहा, नाइट्रोजन एक फिलर गैस है। फिलर गैस क्यों है वहां बताया हमने। वायुमंडल में ये अक्रिय होती है, प्रज्वलन का नियमन करती है, रेगुलेट करती है आग को। अठहत्तर परसेंट इसकी मात्रा है। ध्रुवों की ओर मात्रा इसकी क्या होती है, बढ़ती जाती है। क्यों बढ़ती है? हमने कहा कि अगर जलवाष्प विषुवत रेखीय क्षेत्र में अधिक है तो नाइट्रोजन गैस कम होगी, और अगर हम कहें कि विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर जलवाष्प की मात्रा घटती जा रही है तो जो मात्रा घट रही है जलवाष्प की, उस मात्रा को फिल करेगा कौन? नाइट्रोजन। इसलिए विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ती चली जाती है। तो सर्वाधिक नाइट्रोजन की मात्रा क्षोभ मंडल में ध्रुवों पर पाई जाएगी। ओके, अब चलो अगली गैस देखो। अगली गैस है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन, ओके, तो पहली बात तो ये ऑक्सीजन के बारे में पहला पॉइंट तो हम लिख सकते हैं कि जीवनदायिनी गैस है, जीवनदायिनी गैस है, इसके बिना जीवन संभव नहीं है, यानी लाइफ को देने वाली, जिंदगी को देने वाली गैस है ऑक्सीजन, पहली चीज। बाकी दूसरी बात समझिएगा कि अगर हम ऑक्सीजन की उत्पत्ति की बात करें, जो हमने ज्वालामुखी क्रिया बताई है, तो जब ज्वालामुखी क्रिया हुई, ज्वालामुखीयता द्वारा, वल्कनिज्म द्वारा, ज्वालामुखीयता से ओ अठारह आइसोटोप्स निकले। क्या निकला? ओ अठारह आइसोटोप, यानी ऑक्सीजन आइसोटोप्स निकले, लेकिन बहुत कम मात्रा में ये निकला। अगर हम कहें कि ऑक्सीजन मुख्यतः कहां से आया, तो मुख्यतः मुख्यतः मेनली आप देखेंगे तो ये आया प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, प्रकाश संश्लेषण द्वारा उत्पत्ति हुई। हालांकि ज्वालामुखीयता के समय वो 18 आइसोटोप्स निकले थे, लेकिन मुख्यतः इसकी उत्पत्ति हम देखेंगे प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, और लगातार इस गैस की उत्पत्ति होती जा रही है। लगातार आप देखेंगे कि वृक्षों के माध्यम से यह प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया होती है उससे ऑक्सीजन का निर्माण होता जा रहा है। इसलिए हम कह सकते हैं कि यह एक नवीनतम गैस है, न्यूली एक नवीनतम गैस है, ये नई गैस के रूप में आप कह सकते हैं ऑक्सीजन है, और लगातार इसकी मात्रा बढ़ती जा रही है, क्योंकि आप देखेंगे इसकी मात्रा बढ़ती जा रही है। अच्छा, दूसरा एक पॉइंट और लिख लीजिए, एक पॉइंट ये लिख लीजिए, ये जो गैस है ये प्रज्वलन में, प्रज्वलन में सहायक है, यानी ऑक्सीजन के बिना आग नहीं जल सकती, ऑक्सीजन गैस की जरूरत पड़ेगी तभी आग जलेगी, यानी प्रज्वलन में, आग जलाने में इस गैस की उपयोगिता होती है। और क्या होती है? श्वसन क्रिया में, श्वसन क्रिया में उपयोगिता, यानी हम ऑक्सीजन को लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को श्वसन में हम लोग छोड़ते हैं, तो ये श्वसन क्रिया में उपयोगिता इसकी है। ठीक है, तो ये ऑक्सीजन गैस हुआ। इसमें कहीं कोई दिक्कत हो तो आप लोग हमें बताइए। ऑक्सीजन क्लियर? अगर मात्रा इसकी लिखनी हो तो मात्रा लिख दीजिए। मात्रा इसकी वायुमंडल में इसकी जो क्वांटिटी मिलेगी वो 21% मिलेगी, 21% है ऑक्सीजन। आगे चले, ओके, आर्गन को देखिए, आर्गन लिख लीजिए। आर्गन में क्या लिखना है? यह एक अक्रिय गैस है। पहला पॉइंट लिखिए, अक्रिय गैस है। पहला पॉइंट अक्रिय गैस है। अगर हम वायुमंडल में मात्रा इसकी देखेंगे, इसकी क्वांटिटी देखेंगे तो point nine percent, point nine percent है इसकी मात्रा। क्या करेंगे, इसका प्रयोग जो है उद्योगों प्लस बल्ब आदि में उपयोग, उद्योगों या उद्योगों और बल्ब आदि में आर्गन गैस का उपयोग होता है। आर्गन गैस भरी जाती है बल्ब में, ठीक है, इतना हो गया। नेक्स्ट चलेंगे हम carbon dioxide, CO2, carbon dioxide. अब कार्बन डाइऑक्साइड में क्या-क्या चीजें हैं ध्यान दीजिएगा। पहली बात तो यह एक ग्रीन हाउस गैस है, ये ग्रीन हाउस गैस है। ग्रीन हाउस गैसों का हम एक अच्छा विश्लेषण करेंगे बाद में जब समय आएगा। थोड़ा समझ लीजिए, ग्रीन हाउस गैसें वे गैसें होती हैं जो वायुमंडल में रहती हैं और साथ ही साथ जो सन रेज आती है उस सन रेज के लिए जो एक चीज और समझिए, जैसे मान लो हमने कहा कि ये सन है, अब ये सब बहुत डिटेल में चर्चा करेंगे, घबराइए मत, बहुत डिटेल में होगा। अब ये सन रेज जो पृथ्वी पर आती है, ये मान लो पृथ्वी है, ये अर्थ है, तो ये होती है शॉर्ट वेव रेडिएशन, लघु तरंग विकिरण होता है। लेकिन जब पृथ्वी निष्कासन करती है तो ये लॉन्ग वेव रेडिएशन हो जाता है, लॉन्ग वेव रेडिएशन हो जाता है। तो जो ग्रीन हाउस गैसें हैं, मान लो कि ये आपका वायुमंडल है, ये वायुमंडल है, तो वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसेस भी होती हैं। तो ग्रीन हाउस गैसें लघु तरंग विकिरण के लिए पारदर्शी होती हैं, इनको पार कर जाती हैं। लेकिन लॉन्ग वेव रेडिएशन जब निष्कासित करती है पृथ्वी, पृथ्वी जितनी सन रेज लेती है उतना ही सनरेज रात भर में, भोर भर में, अगले दिन सन निकलने से पहले निष्कासित कर देती है अंतरिक्ष में।
तो जब ये निष्कासन करती है ऊष्मा का, तब ये लॉन्ग वेव रेडिएशन होता है, क्योंकि जब ठंडा पिंड होता है, ठंडे पिंड से ऊष्मा का निष्कासन हमेशा दीर्घ तरंग विकिरण में होता है, और गर्म पिंड से जब ऊष्मा का निष्कासन होता है तो वो शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में होता है। तो जो ग्रीन हाउस गैसें होती हैं वो शॉर्ट वेव रेडिएशन के लिए पारदर्शी होती हैं, लेकिन लॉन्ग वेव रेडिएशन के लिए ये अपारदर्शी का काम करती हैं। तो कहने का मतलब कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये कैसी गैस है, एक ग्रीन हाउस गैस है। इस बात को जानते रहिएगा, पहली बात। दूसरी बात इसमें यह जानना है कि प्रारंभ में यह आप देखेंगे, अगर जो स्टार्टिंग में बात करेंगे तो उत्पत्ति इसकी दो स्रोतों से, एक तो ज्वालामुखीयता जो शुरुआत में हुई थी वाल्कनिज्म के द्वारा इसकी उत्पत्ति हुई, लेकिन फिर क्या हुआ, श्वसन क्रिया, श्वसन क्रिया जो हम सांस लेते हैं उसमें ऑक्सीजन को अंदर लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को क्या करते हैं, बाहर करते हैं, तो एक श्वसन क्रिया से इसकी उत्पत्ति हो रही है। और दूसरी चीज क्या है, ये जीवाश्म ईंधन जो फॉसिल्स फ्यूल होते हैं, जीवाश्म ईंधन, उसको तुरंत बुलाइए जो कल लाइट लगा के गया है, देख रहे हैं कहाँ चल रहा है, ना तो ये ये जल रहा है और ना ये जल रहा है। एंड नहीं करना, एंड क्यों करेंगे, बात चल ही रही है, बैटरी चेंज कर लो। लखनऊ में भी लाइट कट रही है, वीडियो तो नहीं रुका होगा। चलो वॉइस तो आ रही है ना, वॉइस तो आ रही है। यहाँ बहुत लाइट कटती है, मुझे मैंने देखा कि ठीक ठाक एरिया में हूँ मैं, लेकिन इलाहाबाद की तुलना में ज़्यादा कटती है लाइट यहाँ। मुस्कुराइए, आप लखनऊ में हैं। चलिए वीडियो नहीं रुका है, चलते रहिए। क्या आप बोल रहे थे? हाँ तो ये आप लिखिए। तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस की अगर बात करें तो हमने कहा कि यह एक ग्रीन हाउस गैस है। आप नोट करते रहिएगा, ग्रीन हाउस गैस है। तो प्रारंभ में आप देखेंगे कि ये ज्वालामुखी जो क्रिया हुई थी, उस ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा इसका निष्कासन हुआ। बाद में आप जानते हैं कि जीव जंतु आ गए, तो श्वसन क्रिया में हम ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालते हैं, उससे इसकी वृद्धि हो रही है। और साथ ही साथ आप देखेंगे जो जीवाश्म ईंधन होते हैं, फॉसिल्स फ्यूल, जैसे पेट्रोलियम है, कोयला है, इनको जब हम जलाते हैं तो इससे भी कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। जो ट्रैफिक है ना, यानी कि जो औद्योगिक संकुल है, कोयला डीजल का प्रयोग होता है, वहीं ट्रैफिक यातायात में आप देखें गाड़ियाँ चलती हैं, तो जो जीवाश्म ईंधन होता है उसका ये उत्पाद्य होता है, यानी जीवाश्म ईंधन के जलाने से भी इसकी उत्पत्ति होती है। तो तीन तरह से इसको उत्पत्ति हमने बताया। प्रारंभ में ये आया ज्वालामुखीयता से, फिर श्वसन क्रिया से बढ़ ही रहा है, और तीसरा क्या हमने बताया? तीसरा हमने बताया जो जीवाश्म ईंधन होते हैं उन जीवाश्म ईंधन के जलाने से इसकी वृद्धि हो रही है। और आप देखेंगे जो आईपीसी की रिपोर्ट है, इंटरनेशनल जो पॉल्यूशन काउंसिल है, आईपीसी की रिपोर्ट के अनुसार शुरुआत से लेकर के अब तक का तीन गुना इसमें वृद्धि हो चुकी है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस में तीन गुना वृद्धि हो चुकी है। और अगर हम इसकी मात्रा की बात करें तो वायुमंडल में इसकी मात्रा कितनी है? Point zero zero three percent है। कहीं कहीं चार भी आ रहा है, थ्री ऑब्लिक फोर करके लिख लीजिएगा कि point zero zero three oblique four percent के आसपास ये वायुमंडल में पाई जाती है। क्लियर हुआ? अब देखेंगे इनर्ट गैस, इसमें कुछ तो आ रहा होगा किसी में, इसको लगा दो उसी से, लेकिन नहीं लग पाएगा। इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा? इसमें तो सारे पॉइंट नहीं दिया है, नहीं होगा। देखो वहाँ इन्वर्टर तो नहीं ऑफ है। चलिए अगला देखिए, आप डाल दीजिए हेडिंग, कुछ निष्क्रिय गैसों को। इसमें आप एक साथ लिखेंगे जिनान, क्रिप्टान, नियान। जिनान, क्रिप्टान और नियान एक साथ लिखिए, जिनान, नियान और क्रिप्टान।
तो जो ये जिनान, नियान, क्रिप्टान जो गैस हैं, इनके बारे में जानिए कि ये निष्क्रिय गैस इनको कहा जाता है, इनर्ट गैस है, और ये अति सूक्ष्म मात्रा में, अति सूक्ष्म, बहुत ही कम मात्रा में, अति सूक्ष्म मात्रा में ये वायुमंडल में मौजूद रहती है। अति सूक्ष्म मात्रा में, अति सूक्ष्म मात्रा में ये मौजूद रहती हैं। और ध्यान रखिएगा, लिखिए इसमें, ये गंधहीन और स्वादहीन, ये गंधहीन, इसमें कोई गंध नहीं होती है, ये गंधहीन और स्वादहीन गैसें कही जाती हैं। लिख लीजिए, ये गंधहीन और स्वादहीन गैसेस हैं। वायुमंडल में इनकी मात्रा लिखिए zero point zero zero one percent, zero point zero zero one percent इनकी मात्रा है। चलो आ गई। अच्छी बात यह है कि यहाँ जल्दी आ भी जाती है। शुरुआत है तो थोड़ा दिक्कत तो होगी ही। अभी देखो ये लाइट वाला सब कनेक्ट करके गया है, इन्वर्टर से इसमें पावर ही नहीं दिया, जबकि बोल के उसको स्पेशली लगवाया था इसमें सब जोड़ देना। तो यहाँ पर बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है मुझे। चलो जलवाष्प, अगली गैस जलवाष्प लिखो। Heading water vapour, water vapour, जलवाष्प, जलवाष्प। उसको फोन कर दीजिए वो आ जाए।
ठीक है, चलो अब अगली गैस जो हम देखेंगे वो होगी जलवाष्प। जलवाष्प, वाटर वेपर। इस गैस के बारे में जानना है आपको, ऐसे पॉइंट वाइज लिखना है, इससे याद भी रहेगा, लिखना पड़े अगर मेंस में तो आप लिख भी सकते हैं। पहली चीज तो यह वायुमंडल में एक परिवर्तनशील गैस है, परिवर्तनशील गैस है, और गैसें परिवर्तनशील नहीं होती हैं, लेकिन जलवाष्प जो होती है ये परिवर्तनशील गैस है, कभी ज़्यादा कभी कम, कहीं ज़्यादा तो कहीं कम, यानी स्थानिक और कालिक परिवर्तन इसमें दिखाई देता है। यानी वायुमंडल में यह एक परिवर्तनशील गैस है, जबकि अन्य गैसों की मात्रा क्या होती है, लगभग नियत होती है। और आप ध्यान दीजिएगा कि जलवाष्प लंबवत एवं क्षैतिज वितरण मौसमी दशाओं का निर्धारक होता है। बात को समझिएगा, जो जलवाष्प है इसमें हमने कहा कि यह लंबवत एवं क्षैतिज इसका जो वितरण है वो मौसमी दशाओं का निर्धारक होता है। मतलब हम अगर आपसे कहें कि ये पृथ्वी है और ये इसका वायुमंडल है, गड़बड़ हो गया, ये मान लो इसका वायुमंडल है, तो अगर हम कहें कि ये ऐसे वर्टिकल देखें हम, ये लंबवत है, और ऐसे अगर हम कहें, ऐसे कहें तो ये क्या है, ये हॉरिजॉन्टल है, क्षैतिज है। तो इस वायुमंडल में आप देखेंगे जलवाष्प होती है। अब नीचे से ऊपर की ओर जाने पर इसकी क्या स्थिति है, मात्रा कैसी है, या हम कहें कि दिल्ली से लखनऊ आने में इसकी स्थिति क्या है, तो ये क्षैतिज हो गया, ठीक है, और ये वर्टिकल हो गया। तो कहने का मतलब ये है कि क्या स्थिति इसकी वर्टिकल है, मात्रा कैसी है, और क्षैतिज इसकी मात्रा कैसी है, ये सारी बातें डिपेंड, ये ये निर्धारित करती हैं किसको, मौसम को, कि वेदर कैसा होगा। जैसे सपोज that हम कहें कि इस एरिया में जो जलवाष्प है या आर्द्रता है बहुत ज़्यादा हो गई, तो बहुत ज़्यादा हो गई तो जाहिर सी बात है ये आर्द्र क्षेत्र हो जाएगा, यहाँ वर्षा क्या होगी, अधिक होगी, यानी यहाँ मौसम कैसा होगा, वर्षा वाला हो जाएगा। मान लो यहाँ पर जलवाष्प हमने कहा बहुत ही कम है, न्यूनतम है, तो ये मौसम ड्राई हो जाएगा, शुष्क हो जाएगा। बात समझ रहे हैं? यानी कि जलवाष्प का जो वर्टिकल और जो हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन होता है ये मौसम को निर्धारित करता है। तो ध्यान रखिएगा, एक पॉइंट इसमें लिखिए कि जलवाष्प का लंबवत एवं क्षैतिज वितरण मौसम का निर्धारक होता है, निर्धारक होता है। कैसा मौसम होता है, कैसा मौसम होगा, ये कहीं ना कहीं से निर्धारण करता है। और क्या है, और इसका यह है कि विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर इसकी मात्रा भी परिवर्तित होती है। अब ध्यान समझिएगा, अगर मैं आपसे कहूं कि ये विषुवत रेखा है, ये विषुवत रेखा है, ये मध्य अक्षांश है और ये उच्च अक्षांश है, यानी कि ये विषुवत रेखा मान लो। विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाओ, विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर इसकी मात्रा क्या होगी, घटेगी। हमने कहा यहाँ पर होती है फोर परसेंट, यहाँ पर दो से तीन परसेंट और यहाँ पर पॉइंट फोर परसेंट, यानी जलवाष्प की मात्रा क्या है, घट रही है। किधर से किधर जाने पर, विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर घटती है। क्यों घटती है? विषुवत रेखीय क्षेत्र में अधिकतम तापमान होता है, यानी सूर्यातप की मात्रा सबसे अधिक कहाँ प्राप्त होती है, तो विषुवत रेखीय क्षेत्र में। आगे कहानी सब आएगी, अभी केवल समझते जाइए कि हाँ ये ऐसे हो रहा है, जैसा हो रहा है जिससे बोल रहा हूँ उसको सुनते जाइए। आगे एक एक चीजें एक्सप्लेन होगी, घबराने की जरूरत नहीं है, सब लिंक्ड है। तो विषुवत रेखीय क्षेत्र में हम आप इतना मान के चलो कि औसत तापमान, एवरेज टेम्परेचर अगर हम एनुअल देखें तो सर्वाधिक होता है। इस कारण से जब वायु गर, गर्म होगी तो पानी को सोख लेगी, इवापोरेशन ज़्यादा होगा ना, यानी जलवाष्प को ग्रहण करेगी, तो जलवाष्प की मात्रा वहाँ बढ़ जाएगी। तो जहाँ टेम्परेचर अधिक वहाँ जलवाष्प अधिक हो गया। जैसे जैसे आप विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तापमान में कमी आती है और तापमान कम होता जाएगा तो जलवाष्प की मात्रा घटती जाएगी। इसीलिए विषुवत रेखीय क्षेत्र में सर्वाधिक और ध्रुवों पर सबसे कम होती है जलवाष्प की मात्रा। ओके।
क्लियर? अब ध्यान दीजिएगा, इसमें एक बात और जानते रहिएगा, जो जलवाष्प होती है, जलवाष्प में, वाटर वेपर में लेटेंट हीट होती है। जलवाष्प में गुप्त ऊष्मा, गुप्त ऊष्मा, लेटेंट हीट, गुप्त ऊष्मा क्षोभ मंडल में, ट्रोपोस्फेयर में टर्बुलेंस उत्पन्न करती है, यानी विक्षोभ उत्पन्न करती है, उत्पन्न करती है, टर्बुलेंस उत्पन्न हो जाता है। यानी जलवाष्प में गुप्त ऊष्मा क्षोभ मंडल में विक्षोभ उत्पन्न करती है, टर्बुलेंस को ओरिजिनेट करती है। अब टर्बुलेंस क्या है? यानी वायुमंडल मान लो शांत है, मान लो वायुमंडल एकदम शांत है, कुछ नहीं हो रहा है, ना उसमें वर्षा या गरज, कुछ एकदम नॉर्मल वायुमंडल है। अब उसमें अगर हम कहें कि वाटर वेपर उठा ऊपर गया तो उसमें हीट होती है। कौन सी हीट? लेटेंट हीट। गुप्त ऊष्मा जब ऊपर जाती है <coughs> वायु के साथ, तो वायु जैसे जैसे ऊपर उठती है वैसे वैसे वायु ठंडी होती है। ये बताएंगे आपको कैसे होती है। वायु जब ठंडी होती है एक समय के बाद इतनी ठंडी हो जाती है कि जो उसमें पानी है, वाटर है, वो वाटर अलग हो जाता है, जल की बूंद बन जाएगा, हिमकण बन जाएगा और वायु अलग हो जाएगी। तो जब ऐसी स्थिति होती है तो उसमें से गुप्त ऊष्मा बाहर निकल जाती है, और वही गुप्त ऊष्मा अगर ना हो तो ये सारी क्रिया बंद हो जाएगी। यानी गुप्त ऊष्मा ऊपर जाएगी, उसके साथ वायु ठंडी होगी, पानी अलग होगा, वायु अलग होगी, तो पानी क्या होगा, वर्षा कर देगा, यानी प्रेसिपिटेशन की क्रिया हो जाएगी, और जो हीट है वो हीट वायुमंडल को गर्म कर देगी। तो कहने का मतलब ये है कि जलवाष्प में जो गुप्त ऊष्मा है यही क्षोभ मंडल में हलचल उत्पन्न कर देती है, टर्बुलेंस उत्पन्न कर देती है, विक्षोभ उत्पन्न करती है। इस बात को भी आप जानते रहिएगा। और मात्रा हमने बता ही दिया है कि ये मात्रा अस्थाई नहीं होती है, ये अस्थाई गैस है और विषुवत रेखा पर सबसे अधिक, ध्रुवों पर सबसे कम पाई जाती है। ठीक है, ये क्लियर हुआ, ये बात क्लियर हुई। आगे बढ़िए। तो इतनी गैसों के बारे में है, अगर गैसों को लिखना होगा इन्हीं को आपको साल्ट में लिखना है, मेंस में साल्ट में लिखना पड़ेगा। अब थोड़ा सा हम इस पे ठोस वाले पॉइंट पे चर्चा करेंगे।
अब इसमें जो सॉलिड कण है उसकी बात करते हैं। ये तो गैसों की बात हो गई। सॉलिड के, जैसे सॉलिड को लोग छोड़ देते हैं कि जानते रहिएगा। तो आप देखेंगे कि जैसे हमने अभी आपको बताया था कि सॉलिड के रूप में बहुत सारी चीज़ें आपको बताया था, जिसे कहा था aerosol, dust particle, pollens, algae. Sir desert area में भी टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो वाटर वेपर कम क्यों होता है? उसके बहुत सारे कारण हैं। विकास जी थोड़ा धैर्य रखेंगे, अगर हम उसमें घुसेंगे तो फिर बहुत लंबी चर्चा हो जाएगी और हम लोग भटक जाएंगे। थोड़ा धैर्य बना के रखिए, हम CLIMATOLOGY पूरा पढ़ाने वाले हैं, कहीं जाने वाले नहीं हैं, ठीक है। वो सब समझ में आएगा। उसके डेजर्ट का एक कारण नहीं होता है, कोई ज़रूरी नहीं है कि जहाँ पर हाईएस्ट टेम्परेचर हो वहाँ पर वर्षा हो ही जाए। वर्षा का संबंध टेम्परेचर से डायरेक्टली नहीं है, वर्षा का संबंध आर्द्रता से है, वायु के आरोहण से है, हाइड्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई से है। ओके, तो वो सब चीज़ें हम बताएंगे, आप घबराइए मत। तो सॉलिड में हमने जो बताया है, जैसे हमने कहा एरोसॉल, डस्ट पार्टिकल, पोलेंस और एल्गी, तो ये सब कहाँ से आता है इसमें बताने की जरूरत नहीं है। अगर मैं कहूँ एरोसॉल, तो जो धूल कण, जो धुआं होता है, जैसे ज्वालामुखी विस्फोट हुआ, अब ज्वालामुखी विस्फोट के साथ बहुत सारे महीन कण ठोस रूप में निकल करके चले जाते हैं, ऊपर वायुमंडल में मौजूद रहते हैं। छोटे छोटे कण 11 माइक्रॉन से भी कम होते हैं, 11 माइक्रॉन से भी इनका साइज क्या होता है, छोटा होता है एरोसॉल का। ज्वालामुखी से ऊपर पहुंच गया। इसी प्रकार से अगर हम कहें डस्ट पार्टिकल, बहुत सारे धूल कण भी वायुमंडल में मौजूद रहते हैं। कभी आप घर में रोशनी सन रेस अगर आ रही हो घर में किसी सुराख से या होल से, तो उसमें देखिए धूल कण चमकते रहते हैं सर, तो धूल कण भी रहते हैं उसमें। और क्या है, हमने कहा पॉलन्स यानी पराग कण। तो पराग कण क्या है, जो पेड़ पौधे होते हैं ना, उनका पराग कण जो पराग होता है उसके भी जो सूखे जो कण होते हैं वो भी वायुमंडल पहुंच जाते हैं। एल्गी यानी शैवाल, शैवाल के कण सूख करके कहाँ पहुंच जाते हैं, ऊपर। तो ये सब जो हैं ये ठोस के रूप में वायुमंडल में मौजूद रहते हैं। तो इसमें आप देखिएगा ध्यान से क्या क्या चीज़ जानना है। तो चूंकि ये वायुमंडल में इनका जो आकार होता है, आकार वो 11 माइक्रोन से कम होता है, माइक्रोन से कम, लेस देन ग्यारह, इलेवन माइक्रोन।
ठीक, सॉलिड। लेकिन ध्यान रखिएगा, हम इसको कह सकते हैं कि ये वायुमंडल में एक प्रकार से विलंबित दशा में रहता है, यानी एब्सेंस रूप में रहता है, वो आपको दिखाई नहीं देगा। जैसे अगर आप अपने आसपास देखिए, ऊपर से नीचे देखिए तो लगता है कि आपको दिख नहीं रहा है, कुछ आपको धूल कर दिखाई नहीं देगा। हाँ, कभी-कभी दिखाई पड़ता है, जब सन रेज आती है कमरे के अंदर बैठे हुए तो दिख रहा होगा कि हाँ उस पर चमक रहा है, लेकिन ऐसे नॉर्मली ये एब्सेंस रूप में दिखाई देता है, दिखता आपको नहीं है, तो विलंबित दशा में रहता है। लेकिन इसका बहुत ही रोल है वायुमंडल में, जो ठोस कण होते हैं इनका बहुत ही बड़ा रोल है, क्योंकि ये जो है हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई का कार्य करते हैं। हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई मतलब हिंदी में आप लिख सकते हैं इसको जल सीकर, जल सीकर, या इसी को कहेंगे आर्द्रता ग्राही नाभिक, आर्द्रताग्राही नाभिक, आर्द्रताग्राही नाभिक। इसका मतलब क्या है, ध्यान दीजिएगा। अगर ये वायुमंडल में, बिल्कुल जितने प्रश्न आपके मन में आ रहे हैं वो सारे प्रश्नों का जवाब हम देंगे, और हो सकता है कि समय के साथ साथ आपको जवाब मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो प्रश्न आपके मन में आ रहे हैं वो हमारे मन में भी उठते थे या उठ रहे होंगे। मैं सोच रहा भी, मैं सोचता भी हूँ कि यार ये प्रश्न मन में आ रहा होगा आपके, तो वो हमें पता है, समय के साथ वो सारी समस्या का हल हो जाएगा। अब देखो ध्यान से, आर्द्रताग्राही नाभिक जल सीकर हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई, इसका मतलब क्या होता है? वायुमंडल में अगर ये ना हो तो वर्षा नहीं होगी। यानी वर्षा के लिए तीन चीजें बहुत जरूरी होती हैं। पहला है वायुमंडल में पर्याप्त जलवाष्प की मात्रा होनी चाहिए। दूसरा, वायु का आरोहण अपलिफ्टमेंट होना चाहिए, वायु अगर ऊपर नहीं उठेगी तो वर्षा नहीं होगी। और तीसरा सबसे महत्वपूर्ण जो इसमें बिंदु होता है वो होता है आर्द्रताग्राही नाभिक, यानी जल सीकर या हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई भी होने चाहिए। अब हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई क्या होता है, सुनिए ध्यान से। आप इमेजिन करो, कमरे में जा करके पानी को गर्म करो कुकर में, इसलिए चतुर्वेदी तो इसमें बहस क्यों कर रहे हैं, आपस में आप लोग लड़ेंगे? आप प्रश्न जो है ठीक है, बालकृष्ण ने कह दिया तो कोई बात नहीं है, उसमें आप इतना ईगो आप लोग क्यों ले रहे हैं? बातें तो हमने क्लियर कर दिया ना, परेशान मत होइए, सब चीज़ें अपने आप समय से। अब, अब अगर आपको ये समझ लगता है कि हम आज ही CLIMATOLOGY तीस दिन की क्लास को आज ही हम सारा वर्षा करा दें, सारा हो जाएगा, तो संभव नहीं है। तो वही तो बात कही जा रही है कि ये बैठे रहिए शांति से, आप पढ़ते जाइए, जो पढ़ाया जा रहा है उसको पढ़ते जाइए, सब समस्या आपकी हल हो जाएगी। इससे बढ़िया थोड़ी आपको कोई पढ़ाने वाला मिल जाएगा। आप लोग इतना ईगोइस्ट है ना कि आपस में ही झगड़ा करने लगते हैं। चलो कोई बात नहीं, होता है। तो हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई को समझिएगा। जैसे मान लो कि आप एक कुकर लीजिए, कुकर में पानी को गर्म कीजिए, और एक कुकर ना लीजिए, दो कुकर लीजिए, दो कुकर लीजिए और उसमें पानी गर्म कर दीजिए। एक कुकर को कमरे के अंदर रखिए और एक कमरे से बाहर खुले आसमान के नीचे रख दीजिए, और दोनों की जो सीटी है उसको निकाल दीजिए। दोनों की सीटी क्या करिए, निकाल दीजिए। दोनों की सीटी निकालेंगे तो क्या होगा, जो कमरे में रखा है आपने कुकर, उसमें से जलवाष्प निकलेगी, भाप निकलेगा और जा करके छत से टकराएगा। छत से क्या होगा, वो टकराएगा। और जो खुले आसमान में आप रखेंगे वो निकल करके पता नहीं कहाँ चला जाएगा, वो तो आपको दिखाई नहीं देगा। छत से टकराएगा तो फिर क्या दिखेगा, वहां पर वो कंडेंसेशन होना शुरू होगा और जल की बूंद टप टप नीचे टपकना शुरू कर देंगी। यानी कि छत जो है अगर ना होती तो क्या ये बूंदें गिरती, वर्षा होती नहीं होती। तो छत ने क्या किया, एक न्यूक्लियाई का काम किया, एक नाभिक का काम किया। यानी जो ह्यूमिडिटी थी उसी को उसने क्या कर लिया, खींच लिया अपनी तरफ और उसको क्या कर दिया, सोख करके संघनन की क्रिया कर दिया, कंडेंसेशन हो गया। यानी कि अगर हम कहें कि वायु ऊपर उठ रही है, जब तक कोई एक छत नुमा लेयर नहीं मिलेगी, आर्द्रताग्राही नाभिक नहीं मिलेगा, तब तक वो जो नम जलवाष्प है वो कहां पर संघनन होगा, नहीं होगा। अगर ये आर्द्रताग्राही नाभिक वायुमंडल में ना हो, ये ठोस कण ना हो, तो जितनी भी चाहे कितनी भी गैस, जितनी भी वायु ठंडी हो जाए, भाई जैसे देखो यहाँ से अगर हम कहें ये सतह है, अब यहाँ से वायु का ये अवरोहण आरोहण हो रहा है, ऊपर उठ रही वायु, तो ऊपर जब वायु जाती है तो वायु ठंडी होती है, तापमान इसका घटने लगता है। और जब ये गर्म थी, मान लो यहाँ पर हम कहें कि ये थर्टी डिग्री सेल्सियस है, और यहाँ से इसने जल को क्या कर लिया, ये जल को इसने ऑब्जर्व कर लिया और अपने साथ जल को लेकर के ऊपर गया। लेकिन ऊपर जब चला गया, मान लो यहाँ जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तापमान हो गया, या मान लो दो डिग्री सेंटीग्रेड तापमान हो गया यहाँ पर, क्योंकि ऊपर जाने पर तापमान घटता है। तो जब वायु गर्म थी तो पानी को सोख लिया, जल को ले लिया, लेकिन जब ऊपर गई तो वायु ठंडी हो गई, तो अब जल को तो वो रोक नहीं पाएगी अपने पास।
तो जल को बाहर निकालने की कोशिश करेगी, लेकिन तब निकलेगा जल जब इस पर कोई लेयर हो, कोई परत हो, एक छतनुमा नाभिक का कोई कार्य करने वाली ठोस परत हो, तब उसी से चिपक करके जलवाष्प क्या कर जाएगी, जलवाष्प क्या होगी, संघनन की क्रिया होगी और जो वायु है उसमें से जल निकल जाएगा बाहर। जो भाप के रूप में था, जो जलवाष्प के रूप में था, वो बाहर निकल जाएगा और निकल करके क्या होगा, वो बूंदे बन जाएगा और वर्षा कर देगा। तो मैं क्या कह रहा हूं, अगर ये लेयर ना हो, अगर ये धूल कणों की लेयर ना बने, आत्ताग्राही नाभिक ना हो, तो वायुमंडल में जो ये जलवाष्प जा रही है, वायु जो जा रही है, ये सुपर कूल गैस बन जाएगी। क्या बन जाएगी? सुपर कूल गैस बन जाएगी और माइनस फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पर भी ये घूमती रहेगी, वर्षा नहीं होगा, वर्षा नहीं हो सकती। माइनस फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड तक ये घूमती रहेगी, उसी में एक सुपर कूल गैस की तरह घूमती रहेगी, लेकिन वर्षा नहीं होगी। जबकि वर्षा आप जानते हैं जैसे ही दो तीन डिग्री सेल्सियस तापमान होता है वर्षा होने लगती है। तो इसका मतलब हमारा यह है कि आत्ताग्राही नाभिक का बहुत बड़ा रोल होगा। अगर ये नहीं होगा तो किसके सहारे जाकर के वायु कंडेंसेशन करेगी, सुपर कूल गैस बन जाएगी, ठीक है, लेकिन संघनित नहीं होगी, कंडेंसेशन नहीं होगा तो वर्षा नहीं होगी। तो सॉलिड का यही रो, रोल है। क्लियर हुआ सॉलिड? अब देखें अगर आप, अगर हम लिक्विड की बात करें, तरल की बात करें, तो तरल में जानते रहिएगा, जनरली लोग जानते हैं कि धूल कण होता है, धूल कण होता है, गैस होता है, लेकिन आप एक बात और जानिएगा, यहाँ पर जल कण भी होते हैं। इसमें क्या होते हैं? जल कण भी होते हैं। आप ध्यान रखिएगा, इसमें कोई मैं नई बात नहीं बता रहा हूं। आप तो कह सकते हैं कि सर जल तो रहेगा ही, जल अगर नहीं होगा तो वर्षा कैसे होगी? तो वर्षा वाला जल, चाहे वो आइस के रूप में गिरे और चाहे जल के बूंद के रूप में गिरे, उस जल की बात मैं नहीं कर रहा हूं, मैं उस जल की बात कर रहा हूं जो एब्सेंस है, जिससे वर्षा का कोई लेना देना नहीं है। इनको हम क्या कहेंगे? जल कण कहेंगे। ये जल कण के रूप में है, ये वर्षा वाला जल नहीं है, वो तो जल है ही है, वो दूसरी चीज हो गया। ये जो वायुमंडल में हमेशा मौजूद रहता है, जिसमें हम कहेंगे जल कण, हिम कण, आइस पैलेट्स, इनका आकार बहुत ही सूक्ष्म होता है। इनका आकार बहुत ही सूक्ष्म होता है, ग्यारह से लेकर के छह छह सौ माइक्रोन तक इनका अति सूक्ष्म आकार होता है। और ये वर्षा के लिए निलंबित होते हैं, वर्षा के लिए निलंबित यानी एब्सेंस होते हैं।
निलंबित होते हैं, वर्षा के लिए निलंबित होते हैं, इनसे वर्षा नहीं होते हैं। तो कुल मिलाकर के हम कह सकते हैं कि कुछ मात्रा में हाइग्रोस्कोपिक वाटर, जलकण, हिमकण, आइस पैलेट्स ये सब पड़े रहते हैं, जिनका वर्षा से संबंध नहीं है और तरल के रूप में भी वायुमंडल होता है। तो ये दोस्तों हमने जो बताया आपको, ये हमने क्या बताया, ये हमने बताया आपको वायुमंडल का संगठन, गैसेस, सॉलिड और लिक्विड। ये बात क्लियर हुई या नहीं हुई, लिख करके हमें बताओ, लिख करके बताओ हमें, क्लियर हुआ बताइए ना। तो एसी में गैस डलवा लो, हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गया। तो एक प्रश्न लिखो इस पे, क्वेश्चन लिखो, एक क्वेश्चन लिखो आप, एक क्वेश्चन लिखो, ऐसे थोड़ी क्लियर हो गया। एक क्वेश्चन लिखो और भेजो मेरे टेलीग्राम पे। टेलीग्राम का मतलब ग्रुप में नहीं है, टेलीग्राम ग्रुप में हम भी जुड़े हैं, तो हमारे पर्सनल भेज देना, हम देख लेंगे, हमको पर्सनली भेज देना, हम देख लेंगे। क्वेश्चन लिखो, हिंदी में बोल रहे हैं, वायुमंडल से आप क्या समझते हैं, वायुमंडल से आप क्या समझते हैं, व्हाट इज एटमॉस्फेयर, इसके संगठन को समझाइए, इसके संगठन को समझाइए, या इसके संगठन को बताइए, या इसके कंपोजिशन को बताइए, इसके कंपोजिशन को बताइए। तो आप इसको 150 वर्ड में लिखिए, कितने में लिखेंगे, 150 वर्ड में लिखिए, 150 शब्दों में इसको लिख के दिखाइएगा, भेजिएगा, पक्का भेजेंगे ना? हाँ, लिख करके भेजिएगा, और संभव हो तो पॉइंट वाइज ना लिख करके, लेकिन जीएस में तो पॉइंट वाइज लिख सकते हैं, ऑप्शनल में पैराग्राफ लिखा जाता है, लेकिन यहाँ पर आप पॉइंट वाइज भी लिख सकते हैं, लेकिन तीनों का अलग अलग गैसेस, सॉलिड, तरल, तीनों का कंपोजिशन आप लिख करके बताइए। चलिए नेक्स्ट, थोड़ा भी अजीब लग रहा है, नई जगह है ना, थोड़ा भी अजीब लग रहा है, कुछ चीज़ें भी बहुत सेट नहीं है, तो थोड़ा सा है, दो चार बार जब क्लास लेंगे तो फिर वो सही हो जाएगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लिख लो, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एक बना लो। Oxygen, argon, carbon dioxide, carbon dioxide और क्या लिख दें, नाइट्रोजन, ठीक है। कूट का मिलान करिए, कूट का मिलान करिए, परसेंटेज लिखा हुआ है, मिला दीजिए कि ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कितना है, आर्गन कितना है, कार्बन डाइऑक्साइड कितना है, नाइट्रोजन कितना है, कर लीजिएगा। बिल्कुल बहुत लगाव हो जाता है। और मैं लौट के आऊँगा भी इलाहाबाद फिर। चलो आगे बढ़ें। वायुमंडल की संरचना, हेडिंग डालो, वायुमंडल की संरचना, वायुमंडल की संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर। तो सबसे पहले आप एक चित्र बना लो, एक डायग्राम ड्रा कर लो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये मान लो कि जीरो डिग्री अक्षांश है और ये नाइन्टी डिग्री नॉर्थ कर लो, चाहे पोल वो साउथ कर लो, विषुवत रेखा है। सबसे पहले आप देखेंगे सिक्सटीन किलोमीटर, किताबों में अलग-अलग होगा, आपको घबराना नहीं है। और यहाँ पर आप कर लो सिक्स किलोमीटर।
ठीक है, यहाँ पर आप कर लो एट किलोमीटर और यहाँ पर आप कर लो एटीन किलोमीटर। ओके, अब देखो इसको हम क्या कहेंगे, इसको कहेंगे हम ट्रोपोस्फेयर, क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल। ये जो बनाया हमने ये हो जाएगा ट्रोपोपाज, क्षोभ सीमा, क्षोभ सीमा। ठीक है, फिर आप चले जाइए फिफ्टी किलोमीटर पर, फिफ्टी किलोमीटर। ठीक है, और यहाँ पर आप देखेंगे इस मंडल को हम क्या कहते हैं, तो कहते हैं समताप मंडल, स्ट्रेटोस्फीयर, समताप मंडल। यहाँ पर आप देखेंगे सोलह किलोमीटर से लेकर, कौन सा कलर कर दें, ये वाला ले लो, सोलह किलोमीटर से लेकर के बत्तीस किलोमीटर तक मुख्यतः समताप मंडल में ही, इसको कहते हैं ओजोनो स्फेयर। ओजोन गैस यहाँ होती है, ओजोनोस्फीयर। अट्ठासी किलोमीटर तक जाइए, अट्ठासी किलोमीटर, इसको हम कहेंगे मेसोस्फीयर, मध्यमंडल, मध्यमंडल।
अट्ठासी से नाइन्टी तक ये नाइन्टी किलोमीटर है। इसको कहते हैं mesopause. Mesopause, P A U S E, मध्य सीमा, मध्य सीमा। फिर जाइए 620 किलोमीटर तक, 620 किलोमीटर, इसको कहेंगे आयनोस्फीयर, आयन मंडल। अंदर ही लिख देते हैं ना, ठीक है। बत्तीस सौ किलोमीटर तक, बत्तीस सौ किलोमीटर तक इसको लिखते हैं एक्सोस्फीयर, बहिर्मंडल, बहिर्मंडल। ई लेयर और एफ लेयर, दो ही जानना है, हालांकि और भी हैं, आपको दो जानना है। जल्दी बनाओ इसको, बन जाए तो बताओ हमें। सोचे थे थोड़ा सा नीचा करेंगे, ये ऊपर हो गया। और कोई बात नहीं, नीरज पाल जानबूझ करके किया है। जो चीज़ें हम मिस कर रहे हैं वो जानबूझ से कर देते हैं, उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। हो गया, हो गया, लेकिन एक्सप्लेन नहीं करेंगे कि हमारे टेक्नीशियन जो हैं लाइट वाले ये सब आ गए हैं, सबको बुला लिया गया है, तो इसको सही करा लें। लोग बैठे हैं काफ़ी देर से, काफ़ी देर से बैठे हैं, इसको करवाना ज़रूरी है, इसको करवा लेते हैं। और हम कौस्तुभ जी से बात करेंगे, अगर वो हमें समय देंगे तो हम जो क्लास ये इधर थोड़ा सा कम हुआ है या मिस हो गई कल की क्लास, उसकी भरपाई करेंगे हम आने वाले दिनों में। अगर संभव होगा तो हम कल भी ले लेंगे क्लास। थोड़ा सा इसको सही करना ज़रूरी है क्योंकि मज़ा नहीं आ रहा है फिर, और आ गए हैं लोग, मैकेनिक लोगों को बुलाया गया है तो वो लोग थोड़ा सही कर दें इसको, ठीक है। तो आप लोग यहीं पर रोकेंगे। हाँ, आज का बैकग्राउंड भी अलग है, ये बैकग्राउंड हमको अच्छा नहीं लग रहा है, बहुत चुभ रहा है, तो ये सही भी नहीं है। थोड़ा सा इसको सही करते हैं, फिर हम क्लास कंटिन्यू करेंगे। घबराइए मत, कहीं ना कहीं हम भरपाई इसकी करेंगे। और देखो एक चीज़ बता दें आपको बहुत स्पष्ट शब्दों में, अगर आप मुझसे पढ़ रहे हैं तो ठीक है, और सब लोग भी मेहनत कर रहे हैं, सब लोग पढ़ा रहे हैं, सबके अपने टारगेट्स हैं, लेकिन मेरा जो टारगेट है, मेरा टारगेट है आपको ज्योग्राफी पढ़ा देना, सिखा देना और इस लायक बना देना कि आप भूगोल में कहीं भी ना फंसो। यूपीएससी में चाहे वो पीटी का प्रश्न हो और चाहे वो मेंस का प्रश्न हो, आप कहीं पर भी ना फंसो, उसके लिए हम आपको पढ़ा रहे हैं, तो इसमें समय लगेगा। अगर आप ये सोचते हो कि नहीं हमारा पेपर है बीस तारीख को अगले महीने में, दो महीने में पेपर है, हमारा कोर्स ख़त्म हो जाए, तो ये संभव नहीं। हम आपको अच्छे से पढ़ाएंगे। क्या इसकी गारंटी है कि आने वाले तेरह अक्टूबर को जो एग्ज़ाम होगा आप उसी बार ias बन ही जाओगे?
जब तक पूरी तैयारी नहीं होगी तो कैसे बन पाओगे? तो आप अच्छे से सीखो। अगर हमें कहोगे कि नहीं सर हमें परीक्षा देनी है, आप ख़त्म कर दीजिए, संभव नहीं है। फिर तो हम आपके साथ अन्याय करेंगे और अन्याय हम करेंगे नहीं। हम आपको अच्छे से पढ़ाएंगे, सिखाएंगे, आपको इस लायक बनाएंगे कि हम अगर प्रयागराज में नहीं हैं तो कम से कम आप मेरी गद्दी को ही संभालो, वहाँ पर कम से कम लोगों को पढ़ाओ। हालांकि मैं शनिवार रविवार तो आऊँगा ही, तो इसलिए हम सोच रहे हैं कि आपको अच्छे से करें तो चीज़ें बहुत सही से जब हो जाएंगी तब हो जाएगी। थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। और सिविल सेवा का जो मंत्र है सिलेक्शन का, सबसे पहला मंत्र यही है पेशेंस। अगर पेशेंस नहीं होगा तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो पेशेंस रखना है आपको। और आप ये यकीन मानो, इस तरह से मैं तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ अपनी, लेकिन हकीकत बता रहा हूँ आपको, तभी हम उतरे हैं। आपको ज्योग्राफी कोई सिखाने वाला नहीं मिलेगा, कितना भी फी दे दो आप, कितनी बड़ी से बड़ी कोचिंग में चले जाओ, इस तरह से सिखाने वाला आपको कोई नहीं मिलेगा, इसकी मैं गारंटी आपको दे सकता हूँ। तो आपको धैर्य रखना पड़ेगा। कभी ये मत सोचना कि सर तो ऐसे ही अवेलेबल हैं, फ्री में सब चल रहा है, तो ऐसे हल्के फुल्के लोग होंगे, नहीं। तो इसलिए ध्यान से आप लोग पढ़िएगा। हम आपसे जैसा भी होगा आपको नोटिफिकेशन दिया जाएगा, नोटिस किया जाएगा कि कैसे मेरी कब क्लास होगी। ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और मस्त रहिए।